हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with Aman cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के कार्यपत्रक नंबर इकतीस, जो कि क्लास एट्थ के लिए है। सब्जेक्ट आपका हिंदी या हिंदी है और आज हम व्याकरण का भाग दो पढ़ेंगे। डेट है आपकी 28 जनवरी 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। आज हम पढ़ेंगे व्याकरण। तो व्याकरण में हम संज्ञा के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं, आज हम सर्वनाम के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हमें क्या दिया गया आज की वर्कशीट में। नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यान से पढ़िए और सोचिए कि रेखांकित शब्द किसके लिए दिए गए हैं। अब ये जो शब्द हैं ये किसके लिए दिए गए हैं जो रेखांकित है। ध्यान दीजिए, क्या ये शब्द किसी के नाम की जगह दिए गए हैं? उस नाम को पहचान कर नीचे दिए गए खाली स्थान में लिखिए और रेखांकित शब्दों को भी उसके सामने लिखिए। तो यहाँ पे ये किसके लिए दिए गए हैं और यहाँ पे ये कौन कौन से रेखांकित है वो आपको लिखने हैं नाम। तो बदलू मनिहार था, तो ये बदलू वाले चैप्टर से दे दिया आपको। बदलू मनिहार था, चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था। किसका पैतृक पेशा था? बदलू का। और वह वास्तव में, और वास्तव में वह वह कौन है? बदलू है। वास्तव में बहुत ही सुंदर बदलू बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई, उसकी कौन है? बदलू ही है। बदलू की बनाई हुई चूड़ियाँ की खपत भी बहुत थी। उस गांव में तो सभी स्त्रियां बदलू की बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती थी और आसपास के गांव के लोग भी बदलू से चूड़ियाँ ले जाते थे। तो उससे, बदलू से, तो ये जो सारे जो शब्द आए हैं, उसका, उसकी, वह, उससे, ये सारे बदलू के लिए ही यूज़ किए गए हैं। तो यहाँ पे आप इसका आंसर करेंगे। तो आप इसका आंसर करेंगे यहाँ से बदलू के लिए यूज़ किए गए हैं ये शब्द और कौन कौन से यूज़ किए गए हैं, उसका, उसकी, उसकी और उसके, उससे। तो ये उसके कर लेंगे आप। और यहाँ पे आप एक और शब्द याद लिख लेंगे, वो मैंने नहीं लिखा, वह। तो वह और लिख लेंगे, ऐड कर लेंगे। तो ये सारे शब्द उसके लिए यूज़ किए गए थे। अब आपको दिया गया है प्रश्न नंबर दो। बहुत इजी से क्वेश्चन है, जल्दी से आप कर लेंगे। तो करते हैं स्टार्ट प्रश्न नंबर दो। नीचे दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और इनमें आए नाम तथा संज्ञा को ढूंढकर लिखिए। फिर वाक्य में आगे उस नाम के स्थान पर आए हुए उस शब्दों को ढूंढिए और लिखिए, जैसे उदाहरण में दिया गया है। अब यहाँ पे आपको जो बदलू का नाम दे रखा है, बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह मुझे बहुत सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बना कर देता था। अब बदलू का नाम तो है ही, और ये इसके साथ साथ यूज़ किया गया है, वह भी यूज़ हुआ है।
वह जो आया है वह उसके नाम के स्थान पर आया है, तो ये आपका हो गया। फिर हमारा पत्रों का भाव सब जगह एक सा है, भले ही उसका नाम अलग अलग हो। तो पत्रों के लिए क्या यूज़ हुआ है? उसका यूज़ हुआ है। पक्षी और बादल ये भगवान के डाकिए हैं, तो पक्षी और बादल के लिए ये यूज़ किया गया है। ये अभी भी दवा है चिड़िया की चोच में तिनका और वह उड़ने की तैयार में, तो यहाँ पे चिड़िया के लिए वह यूज़ किया गया। तो आप इसका आंसर कर लेंगे। खा पत्रों के लिए उसका यूज़ किया गया, पक्षी और बादल के लिए ये यूज़ करा है, चिड़िया के लिए वह यूज़ करा गया, उसकी जगह पे इसके स्थान पे यूज़ किया गया। अब आपके आते हैं प्यारे बच्चों, जब आपने ऊपर दिए गए प्रश्नों को हल किया तो पाया होगा कि वह, उसका, उसकी, ये आदि जैसे शब्दों का प्रयोग किसी न किसी नाम या संज्ञा के स्थान पर हुआ है। आप देख सकते हैं बदलू का नाम है, बदलू नाम है एक, उसका प्रयोग बदलू का नाम की जगह हमने वह भी यूज़ करा, उसका यूज़ करा, उसकी यूज़ करा। इसी तरह जब किसी नाम या संज्ञा शब्द के बदलने में मैं, तुम, हम, आप, वह, उसका, उसकी, उसके, वह, जब कोई ऐसे कोई शब्द आते हैं जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है तो उन शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। यानी संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। यानी सर्वनाम वह शब्द होते हैं जिनका प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है। तो ये आप हमेशा याद रखेंगे। I hope अब आप कभी भूलेंगे नहीं कि सर्वनाम क्या होता है। अब नीचे दिए गए पोटली दी जा रही है, अब आपको एक नीचे एक पोटली दी जा रही है। इस पोटली में आपको कुछ शब्द दिए गए हैं जिसमें संज्ञा और सर्वनाम एक साथ बंद है। आप इन्हें छांट कर अलग अलग कीजिए। अब यहाँ पे संज्ञा भी बंद है, सर्वनाम भी बंद है, एक साथ बंद है। अब आपको इसे छांट के लिखना है। तो आपको पता है संज्ञा क्या होती है? किसी भी व्यक्ति का नाम, किसी भी जाति का नाम, किसी भी वस्तु का नाम। तो यहाँ पे कमल किसी का नाम ही तो है, पक्षी किसी का नाम ही तो है कि किसी, ये सारे पक्षी जाति, ये सारे जितनी भी बर्ड्स होती हैं उनको एक नाम दिया गया है पक्षी, तो ये भी एक नाम है। तो संज्ञा भी किसी भी, किसी के भी नाम को संज्ञा कहते हैं। तो आप सीधी सी डेफिनेशन है संज्ञा किसी भी के, किसी के भी नाम को संज्ञा कहते हैं। सर्वनाम, सर्वनाम जो संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो आप ये दोनों हमेशा ही अच्छे से याद रखेंगे और इनका प्रयोग अच्छे से जानेंगे। तो मुझे विश्वास है कि आपको ये क्वेश्चन आप खुद कर सकते हैं। तब भी मैं आपको ये क्वेश्चन का आंसर दिखा देती हूँ। तो संज्ञा सबसे पहले हम इनमें खुद छांटते हैं। कमल संज्ञा है, पहिया संज्ञा है और पक्षी संज्ञा है और घर संज्ञा है और यहाँ पे बुढ़ापा संज्ञा है, मिठाई संज्ञा है और विद्यालय संज्ञा है, सर्दी संज्ञा है, धरती संज्ञा है, सपना संज्ञा है और यहाँ पे ज़्यादातर जो ये शब्द संज्ञा है। मैं, आप, हम, उसका, तुम, वह, यह, उसकी, कोई, जो, उन्हें, आपके, आपकी, जिसकी, तो ये सारे शब्द सर्वनाम है। तो मैंने ये आपको बता दिए, यहाँ से आप लिख भी सकते हैं।
तो यहाँ से आप लिख लीजिए फर्स्ट संज्ञा का आप कॉलम बनाए, कमल, पहिया, पक्षी, घर, बुढ़ापा, मिठाई, सर्दी, विद्यालय, धरती, सपना। तो ये संज्ञा का कॉलम का आप लिख लेंगे। यहाँ पे आपको सर्वनाम का दे रखा है। तो यहाँ से आप सर्वनाम का कॉलम का लिख लेंगे, मैं, आप, हम, उसका, उस, उसकी, कोई, जो, उन्हें, आपके, जिसकी। तो यहाँ पे आप उस सर्वनाम का लिख लेंगे। तो ये आपकी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आप इसमें सर्वनाम अच्छे से समझ गए होंगे क्या होते हैं सर्वनाम। संज्ञा तो आपको पहले से ही पता था, आपने पहले कार्य पर तक भी देखी होगी मेरी, जिससे आपको संज्ञा तो अच्छे से आ ही गया होगा, आपने सर्वनाम भी अच्छे से सीख लिया। तो अगर आपको ऐसी आगे आपके व्याकरण आए तो आपको अगर अच्छे से सीखने तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपका आज का एक क्वेश्चन देती हूँ मैं छोटा सा। तो यहाँ मैंने लिखा है तुम सुंदर हो, तो इसमें आपको बताना है सर्वनाम क्या है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, सभी दोस्तों से शेयर करिएगा। आपकी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching video, bye bye guys.